राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल में। आज मैं बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब सब्ज़ी का recipe लेके आई हूँ। आपको बहुत पसंद आने वाला है ये recipe. फ्रेंड्स, अगर मैं आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चलिए तो फ्रेंड्स, आज की recipe बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने आधा मीडियम साइज़ का पत्ता गोभी काट कर रख लिया है। एक कप चने की दाल भिगो के रख दिया है, ये अच्छी तरह से फूल गया है। कढ़ाई में मैंने तेल डाल के रख दिया है गैस पर और तेल हमारा गर्म हो गया। एक चम्मच सरसों दाना डालेंगे और एक चम्मच जीरा। इसे तड़कने के बाद इसी में डाल देंगे बारीक कटा हुआ दो से तीन मीडियम साइज़ का प्याज। और प्याज डालने के बाद इसे चलाते हुए हल्का फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई हमें नहीं करना है, सिर्फ हल्का ही फ्राई करना है। और यहाँ पे देखिए हमारा प्याज फ्राई हो गया है और अब हम इसी में डाल देंगे दो चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे डालने के बाद दो से तीन मिनट तक के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए। दो से तीन मिनट के बाद इसी में डाल देंगे दो चम्मच सब्जी मसाला, आधा चम्मच डाल देंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और अब इसी में डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब मसाले को दो से तीन मिनट तक के लिए भून लेंगे चलाते हुए और इसी में डाल देंगे लगभग चार मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर। टमाटर देखिए मैंने काट के रखा हुआ था, इसे भी हम इसी में डाल देंगे। और अब हम इसी में डाल देंगे भिगोया हुआ चना। इसमें हमें कुछ भी पीसने उसने का झंझट नहीं है, बहुत आसान तरीके से ये सब्जी बनकर तैयार हो जाती है। और अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालकर अच्छी तरह से सब्जी को चला देंगे और मसाले को खूब अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि मसाले से तेल ना छोड़ दे। और अब कढ़ाई को ढक देंगे पाँच मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे, ताकि ये हमारा चने की दाल अच्छी तरह से गल जाए। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। देखिए मसाले से तेल भी निकल गया है, कढ़ाई में चिपकने भी लगा है, आप देख सकते हैं मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। और अब हम इसी में डाल देंगे दो से तीन हरी मिर्च कटा हुआ, आप देख सकते हैं इसी तरीके से मैंने लंबा लंबा काट लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को मैंने देखिए इस तरीके से काट लिया है लंबा लंबा। इसी तरीके से सब्जी में अच्छा लगता है लंबा लंबा पत्ता गोभी। और अब सब्जी को चलाएँगे नहीं, कढ़ाई को दो मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे ढक देंगे।
और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो गए हैं और अब हम सब्जी को अच्छी तरह से चला देंगे। नीचे से आप देख सकते हैं इसी तरीके से चला देंगे, ऊपर नीचे कर देंगे। अच्छी तरह से सब्जी को मिलाएँगे। और इसे अच्छी तरह से चलाने के बाद फ्रेंड्स 10 मिनट तक के लिए मीडियम फ्लेम पे फिर से कढ़ाई को ढक देंगे और बीच बीच में एक से दो बार खोलकर चला देंगे। चलिए तो फ्रेंड्स 10 मिनट हो गए हैं, चेक करते हैं अपनी सब्जी। और ये देखिए सब्जी बनके तैयार हो गई है। और एक बार इसे फिर से अच्छी तरह से हम मिला देंगे और ऊपर से डाल देंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती। फ्रेंड्स सिर्फ एक बार आप हमारा ये recipe ज़रूर से ट्राई करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।